नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ संभावित क्वेश्चन जो कि Himachal Pradesh Staff Selection Commission के HRTC conductor का जो कि एग्ज़ाम है उसमें आ सकते हैं और भी वेरियस एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, जो कि करंट अफेयर के क्वेश्चन है और भी क्वेश्चन है। तो आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पे देखिए थर्टी क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। भारत सरकार ने corona virus multi choice question रहेंगे एमसीक्यू टाइप। भारत सरकार ने कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन की जांच के लिए कौन सी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है? तो यहाँ पे ऑप्शन वन है कोरोना कवच आरोग्य सेतु। तो यहाँ पे देखिए पहले इसका आंसर है आरोग्य सेतु, आप सभी को पता होगा अभी। तो जो पहले इसका नाम कोरोना कवच रखा गया था, जब ये बीटा वर्जन में थी तो बाद में जब इसको लॉन्च किया गया सभी लोगों के लिए जारी कर दिया गया तो इसका नाम फिर आरोग्य सेतु रखा गया। तो इसका नाम है आरोग्य सेतु। तो इस ऐप का नाम है जो कि यहाँ पे है आरोग्य सेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो भारत में कागजी मुद्रा जारी की जाती है। तो आप सभी को पता होगा, तो यहाँ पे जो कि 500 का नोट है, अब 2000 का नोट जारी किया है, तो कौन जारी करता है जो कि कागजी है? 10 का नोट, 20 का नोट, 50 का, 100 का। तो यहाँ पे ऑप्शन ए है भारत सरकार, वित्त आयोग और आरबीआई, इनमें से कोई भी नहीं। तो कौन सा जारी करता है तो आप जल्दी से बताइए। तो इनको जारी करता है आप सभी को पता होगा reserve bank of India RBI जारी करता है भारत में, जो कि कागजी मुद्रा है और जो कि सिक्के भी हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आप सभी के पास, भारत सरकार सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते का निर्धारण का आधार है। जो भी आप सभी को पता होगा महंगाई भत्ता मिलता है, जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है सबको मिलता है, तो किस आधार पे मिलता है? तो यहाँ पे राष्ट्रीय आय के आधार पे ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, ऑप्शन सी है प्रति व्यक्ति आय, और इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे देखिए आप कौन सा है ऑप्शन, ऑप्शन बी इसका है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पे दिया जाता है, ऑप्शन बी है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, भारत में एक रुपये के नोट जारी किया जाता है। तो एक रुपये का नोट भी आपको सभी को पता है कागजी मुद्रा है, तो किसके द्वारा जारी किया जाता है? भारत सरकार द्वारा, आरबीआई द्वारा, वित्त आयोग द्वारा, इनमें से कोई भी नहीं है। तो जल्दी से बताइए आप लोग कौन सा है। तो यहाँ पे करता है ये भारत सरकार द्वारा जारी किया जाया जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा बदलाव है, जो कि एक रुपये का नोट है आप सभी को याद रखना है, जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जारी नहीं करता है, जो कि जारी किया जाता है भारत सरकार द्वारा। आप सभी को पता होगा अभी हाल ही में लॉन्च किया है, जिसमें एक रुपये का नोट जो कि भारत सरकार ने काफ़ी टाइम से छपाना बंद कर दिया था, जिसे अभी छपाया गया है फिर से। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के पास, भारत में एक रुपये का नोट के हस्ताक्षर किसके होते हैं? तो भारत में एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? आरबीआई के गवर्नर, वित्त मंत्री के, प्रधानमंत्री के, गृह मंत्री के। तो अब आप सभी को पता लग गया कि भारत सरकार द्वारा एक रुपए का नोट जारी किया जाता है तो इस पर सिग्नेचर किसके होते हैं, साइन किसके होते हैं? तो होते हैं इसमें ऑप्शन बी वित्त मंत्री के सिग्नेचर होते हैं इसमें। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आप सभी के पास, किस कंपनी ने एक छोटी सस्ती कार नैनो लॉन्च की है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है मारुति सुजुकी उद्योग limited, Hyundai motor India limited, Tata Motors limited, Hindustan motor limited. तो यहाँ पे किसने की थी ये? ऑप्शन सी है टाटा मोटर्स लिमिटेड ने लॉन्च की थी सस्ती कार नैनो। भारतीय रिजर्व बैंक गवर्नर है, यहाँ पे ऑप्शन ए है आप सभी के पास शक्तिकांत दास, निर्मला सीतारमन, सुब्रमण्यम स्वामी, अरुण जेटली। तो कौन है यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो कौन है? शक्तिकांत दास, ऑप्शन ए है। और जो कि निर्मला सीतारमन है वो हमारे वित्त मंत्री हैं, और अरुण जेटली जो कि इससे पहले वित्त मंत्री थे, जो कि अभी नहीं है इस दुनिया में। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति अपनी नागरिकता खो सकता है समापन द्वारा, परित्याग द्वारा, वचन द्वारा, इनमें सभी, इन सभी के द्वारा। तो कैसे खो सकता है कोई भी व्यक्ति अपनी नागरिकता किसी भी देश की? तो समापन द्वारा भी, परित्याग द्वारा अगर खुद छोड़ना चाहे, और वचन द्वारा जो कि एफिडेविट होता है उसके द्वारा भी छोड़ सकता है, और अगर ख़त्म होती है तो उसके द्वारा भी, तो इन सभी के द्वारा छोड़ सकता है, तीनों के द्वारा नागरिकता खो सकता है कोई भी व्यक्ति किसी भी देश का नागरिक। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के वित्त राज्य मंत्री हैं। तो ऑप्शन ए है निर्मला सीतारमन, ऑप्शन बी है सुब्रमण्यम स्वामी, अनुराग ठाकुर और जेपी नड्डा। तो आप सभी को पता ये तो पता लगी हो गया होगा निर्मला सीतारमन हमारे वित्त मंत्री है, और वित्त राज्य मंत्री कौन है? तो हिमाचल प्रदेश से ही है वो, उनका नाम है अनुराग ठाकुर जो कि वित्त राज्य मंत्री है। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के पास, यहाँ पे फैमिली कोर्ट निम्न से संबंधित विवादों का निपटारा करती है। तो घरेलू हिंसा, विवाह मामले, संपत्ति और उपभोक्ता मामले। तो कौन सी करती है फैमिली कोर्ट? तो यह विवाह मामलों का निपटारा करती है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के पास, भारत की पहली निजी ट्रेन का नाम है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए है तेजस, राजधानी, भुज, चेन्नई एक्सप्रेस। तो इसका आंसर है तेजस। तो यहाँ पे मैंने आंसर भी साथ में आपको दिए हुए हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट है, भारत के chief of defence staff CDS की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? तो ऑप्शन ए बासठ, पैंसठ, साठ और अठासठ। तो इसका आंसर है सिक्सटी फाइव ईयर। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले chief of defence staff CDS है, तो कौन है? विपिन रावत है। और यहाँ पे वी के सिंह है, शक्तिकांत दास, ऐसे आपके पास मुकुंद नरवे, ऐसे ऐसे आपके पास ऑप्शन दी गई होगी।
तो यहाँ पे दृष्टिबाधितों हेतु भारतीय मुद्रा की पहचान के लिए आरबीआई ने कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? मनी मनी मनी, तो यहाँ पे रुपए भीम, तो कौन सा किया है? मनी किया है। तो यहाँ पे जो कि ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए इसका आंसर है। यहाँ पे वर्तमान में कितने उत्तर पूर्वी राज्यों में इनर लाइन परमिट की प्रणाली लागू है? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी दो, option C eight, option D six. तो यहाँ पे चार परमिट है। और हिमाचल प्रदेश के परिवहन मंत्री कौन है? गोविंद ठाकुर, अनिल शर्मा, वीरेंद्र कश्यप और जयराम ठाकुर। तो यहाँ पे गोविंद ठाकुर है, ऑप्शन ए। तो यहाँ पे 2020 ओलंपिक की मेजबानी कौन सा देश कर रहा था? Option A Japan, Germany, England, America. तो यहाँ पे जापान कर रहा है, ऑप्शन ए है इसका आंसर। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव कौन है? अनिल कुमार खाची, जगदीश चंद्र, अमिताभ अवस्थी, राम सुभाग सिंह। तो इनका नाम है अनिल कुमार खाची है, जो कि अभी सचिव है हिमाचल प्रदेश के। और भीम की फुल फॉर्म क्या है? जो कि भीम ऐप है, भीम app, B H I M, तो इसकी फुल फॉर्म है Bharat interface for money, option A है इसका सही जवाब। तो पर्यावरणवादी ग्रेटा थनबर्ग किस देश से है? ग्रेटा थनबर्ग आप सभी को याद होना चाहिए, काफ़ी ना ये चर्चा में था पिछले एक दो सालों से है। तो स्विट्ज़रलैंड, स्वीडन, इटली, फिनलैंड, तो इनका यह है स्वीडन से है ये, जो महज अभी सत्रह वर्ष की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विधानसभा की राज्य समिति का अध्यक्ष था? Who was the chairman of the state committee of the constituent assembly? तो ऑप्शन ए है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन बी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है आप सभी के पास डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और डी है सरदार पटेल। तो कौन थे? तो यहाँ पे है answer option B Jawaharlal Nehru. आप सभी लोग सोच रहे होंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, तो जी हाँ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान बनाया था, बट जो कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के जो कि राज्य समिति के अध्यक्ष थे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्न में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? तो विधान परिषद और विधानसभा में अंतर है थोड़ा सा। तो यहाँ पे देख सकते हो option A Bihar, option B Maharashtra, option C Rajasthan, option D Uttar Pradesh. तो कौन से राज्य में यहाँ पे नहीं है? तो है राजस्थान। तो आप सभी को पता होगा एम एल सीज के नाम आपने सुना होगा या नहीं सुना होगा, तो आप सर्च भी कर सकते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पे चुनाव याचिका पर निर्णय लेने की शक्ति इसके पास है। तो यहाँ पे the power to decide an election petition is vested with, तो यहाँ पे ऑप्शन ए है संसद के पास, उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय, चुनाव आयोग, parliament, supreme court, high court, election commission. तो किसके पास है? तो यहाँ पे है हाई कोर्ट के पास है। हाई कोर्ट इस पे निर्णय ले सकता है चुनाव याचिका पे किसी की भी।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, संपत्ति का अधिकार का संबंध निम्नलिखित में से की कौन सी श्रेणी से है? राइट टू प्रॉपर्टी बिलोंग्स, तो यहाँ पे प्राकृतिक अधिकार, मूलभूत अधिकार, मानव अधिकार, कानूनी अधिकार। तो natural right, fundamental right, human right, legal right. तो यहाँ पे है लीगल राइट से है इसका संबंध, कानूनी अधिकार है, संपत्ति का अधिकार। ये सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको टेन पॉलिटिकल के बताऊंगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट है, निम्न में से किस आयु के बच्चों के लिए भारत के संविधान में मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है? ऑप्शन ए थ्री तीन से नौ वर्ष, ऑप्शन बी सिक्स से एटीन वर्ष, और ऑप्शन सी है छः से चौदह वर्ष, और ऑप्शन डी है चार से दस वर्ष। तो आप बताइए जल्दी से। तो यहाँ पे है ऑप्शन सी छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। आप सभी को पता होगा सर्व शिक्षा अभियान जो कि काफ़ी सालों से चला हुआ है। तो यहाँ पे नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 18 में निम्न में से किसका प्रावधान है? Article 18 of the Indian Constitution provide for the कानून के समक्ष समानता, भेदभाव का निषेध, अस्पृश्यता का उन्मूलन, यहाँ पे उपाधियों का उन्मूलन, abolition of titles, abolition of untouchability, prohibition of discrimination, equality before law. तो यहाँ पे ऑप्शन डी उपाधियों का उन्मूलन। नेक्स्ट है क्वेश्चन यहाँ पे, लाला लाजपत राय को किसके विरोध करने के लिए मरते दम तक पीटा गया था, मरने तक पीटा गया था? तो यहाँ पे जलियांवाला बाग जनसंहार का विरोध कर रहे थे, या गांधी इरविन जो कि संधि है, साइमन कमीशन, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे है साइमन कमीशन ऑप्शन सी, वो साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे, साइमन कमीशन गो बैक, तो भारत छोड़ो जो कि ऐसे नारे लगा रहे थे, साइमन कमीशन गो बैक। तो उनको इतने पीटा गया जब तक मरते दम तक पीटा गया था इसमें। तो जो कि पंजाब केसरी आप सभी को पता होगा न्यूज़पेपर है, उसके संस्थापक भी लाला लाजपत राय ही है। और यहाँ पे नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश में दुनिया की सबसे बड़ी परिवहन प्रणाली है? तो option A Bharat, option B America, United Kingdom, option D है अफ्रीका। तो कौन सा है यहाँ पे? तो ऑप्शन बी है इसका आंसर, अमेरिका के पास सबसे बड़ी परिवहन प्रणाली है दुनिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आप सभी, यहाँ पे चिपको पर्यावरणवादी आंदोलन किस राज्य में हुआ था? उत्तराखंड में, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पंजाब। तो ये हुआ था उत्तराखंड, जो कि आज उत्तराखंड है, उस समय ये था उत्तर प्रदेश में। तो जो कि उत्तराखंड के रैनी गांव है, आप सभी को पता होगा चमोली के पास, तो वहाँ पे ये आरंभ हुआ था जो कि पर्यावरणवादी आंदोलन था। आपके पास पूछा भी जा सकता तो कहाँ पे, तो रैनी गांव में हुआ था, जो कि उत्तराखंड में ये शुरू हुआ था चिपको आंदोलन।
तो यहाँ पे नेक्स्ट है, चिपको आंदोलन का नेतृत्व किस महिला ने किया था? गौरा देवी, मेधा पाटकर, रीता बहुगुणा, सरिता देवी। तो यहाँ पे आप सभी को पता होगा मेधा पाटकर अभी भी कुछ एक दो साल पहले सुर्खियों में थी, जो कि सरदार सरोवर बांध का जो कि विरोध कर रही थी। तो यहाँ पे जो कि नर्मदा बचाओ आंदोलन तो जो कि मेधा पाटकर ने किया था। तो बट जो कि चिपको आंदोलन के जो कि नेतृत्व थी महिला कर रही थी, उनका नाम है गौरा देवी। तो यहाँ पे आप सभी को पता होगा गौरा देवी जो कि मेधा पाटकर है, ये नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित है। और अगर आपको नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में क्वेश्चन पूछा जाए तो आप मेधा पाटकर के बारे में बता सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर करना भूलेगा। अगर आपने अभी तक चैनल को हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की वीडियो इतना ही, धन्यवाद।